Hello friends, false ceiling अगर हम हमारे घर के इंटीरियर डिजाइन को एक प्रीमियम और क्लासिक लुक देना चाहते हैं तो इसमें false सीलिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जो आपके घर की खूबसूरती में चार चांद लगा देती है। पर बहुत से लोग false सीलिंग करवाते समय कुछ ऐसी गलतियां कर बैठते हैं कि वो जिंदगी भर परेशान रहते हैं। तो खासकर जो होम ओनर अपने घर में false सीलिंग करवाने की सोच रहे हैं या फिर करवाने जा रहे हैं, वो मेरे साथ वीडियो में जरूर बने रहें, क्योंकि आज इस वीडियो में आपको false सीलिंग के बारे में कुछ ऐसी बातें पता चलेंगी जो आपको कोई नहीं बताएगा। आज मैं आपको 20 ऐसी प्रैक्टिकल बातें बताऊंगा जिन पर अगर आप false सीलिंग करवाते हुए ध्यान दे देते हैं तो नहीं सिर्फ आपकी false सीलिंग की लाइफ मींस ड्यूरेबिलिटी बढ़ेगी, बल्कि साथ ही साथ आप अपने false सीलिंग के बजट को भी प्लान कर पाएंगे, इसकी छोटी-छोटी आने वाली मेंटेनेंस को अवॉइड कर पाएंगे और अपने false सीलिंग के लाइटिंग सिस्टम को इंप्रूव कर सकेंगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है या नहीं ये तो आप हमें बताएंगे वीडियो देखने के बाद। पर मेरी आप लोगों से बस एक ही गुजारिश है कि भले ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, ये आपकी मर्जी है, पर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना ना भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो फिर चलिए समय को बचाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। Tip number one, proper planning of budget. दोस्तों, किसी भी काम को करने के लिए उस काम की प्रॉपर बजट की प्लानिंग कर लेना बहुत ही फायदेमंद रहता है। इससे कभी भी आपका बजट ओवर नहीं होता, जिसमें अक्सर सभी लोग गलती करते हैं और बिना प्रॉपर बजट प्लानिंग के अपना काम शुरू कर लेते हैं और बाद में बजट ज्यादा होने से परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो आपको अपना बजट कैसे प्लान करना है, तो इसके लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है false सीलिंग करवाने से पहले, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आप अपने false सीलिंग कॉन्ट्रैक्टर से पूछ ले कि वह false सीलिंग में जो पीओपी या जिप्सम बोर्ड यूज करेगा उसका रेट क्या होगा विद मटेरियल। इससे आप अपने बजट की प्रॉपर प्लानिंग कर सकेंगे। सेकंड है इलेक्ट्रिकल वर्क। false सीलिंग में इलेक्ट्रिकल वर्क में भी काफी खर्चा हो जाता है अगर कॉन्ट्रैक्टर इलेक्ट्रिकल वर्क का आपसे एक्स्ट्रा चार्ज करता है तो, क्योंकि इलेक्ट्रिकल वर्क पॉइंट के बेसिस पर होता है और कॉन्ट्रैक्टर आपसे पॉइंट के बेसिस पर ही चार्ज करता है। तो आपको पहले ही डिसाइड करके कि आपको कितने पॉइंट रिक्वायर्ड होंगे और कितने वॉट की लाइट लगेगी, कॉन्ट्रैक्टर से रेट डिसाइड कर लेना है ताकि आप बजट की प्लानिंग कर पाए। नंबर थ्री है लाइटिंग सिस्टम। false सीलिंग में लाइटिंग सिस्टम भी बहुत मायने रखता है, इसकी भी आपको प्रॉपर प्लानिंग करनी है। अपनी false सीलिंग लाइटिंग के लिए आप कम से कम तीन स्विच अलग से जरूर लगवाएं, या इसके लिए अलग से स्विच बोर्ड भी लगाना पड़े तो जरूर लगवाएं, जिसके बहुत से बेनिफिट है, ताकि आप अपनी जरूरत के हिसाब से इन्हें ऑन ऑफ कर सको, क्योंकि हर समय आपको सभी एलईडी लाइट की जरूरत नहीं होती। मान लो आपने अपनी false सीलिंग में आठ एलईडी लाइट लगवाई है, तो कभी आपको एक लाइट की जरूरत होगी, कभी दो की, कभी चार की और कभी फंक्शन वगैरह में सभी की। तो इसीलिए इस बात का भी आपको ध्यान रखना है और कम से कम तीन स्विच जरूर लगवाएं। Tip number four, use more LED light of low watt. ज्यादातर देखा गया है कि लोग 15-15 वॉट की लाइट यूज कर लेते हैं और उनकी क्वांटिटी कम कर देते हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप कम मात्रा में बड़ी एलईडी लाइट लगवाने के बजाय ज्यादा मात्रा में छोटी एलईडी लाइट लगवाएं। 15 वॉट की जगह 9 से 10 वॉट तक की 15 वॉट की एलईडी लाइट न लगवाएं। हाँ, अगर आपका रूम ज्यादा छोटा है तो आप 9 वॉट की जगह 6 से 7 वॉट की एलईडी लाइट के साथ जा सकते हैं। इससे आपके घर का लाइटिंग सिस्टम इंप्रूव होगा, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है।
Tip number five, rope light provision. Means अगर आपको अपने घर का लाइटिंग सिस्टम और ज्यादा इंप्रूव करना है तो आपको रोप लाइट का प्रोविजन अपनी false ceiling में जरूर करना चाहिए। आप रोप लाइट जरूर लगवाएं। हाँ, इसके लिए आपको false ceiling में ट्रे बनवानी पड़ती है जिसका थोड़ा सा बजट बढ़ता है, पर यह रोप लाइट आपके पूरे घर के लाइटिंग सिस्टम को इंप्रूव कर देती है। इससे घर का लुक काफी अट्रैक्टिव दिखता है। Tip number six, don't use multi colour LED lights. यानी कि आजकल एलईडी लाइट मल्टी कलर में भी आ रही है जो बहुत ज्यादा कॉस्टली पड़ती है। अगर तो आप सिंगल लाइट के साथ जा रहे हैं तो रोप लाइट या स्पॉट लाइट के लिए आप वॉर्म व्हाइट कलर लाइट के साथ जा सकते हैं, या फिर आप नेचुरल व्हाइट कलर एलईडी के साथ भी जा सकते हैं जो स्पेशली बेडरूम के लिए रिकमेंड किया जाता है। टिप नंबर सेवन, हमेशा ध्यान रखें कि एक तो आपकी सीलिंग लाइट सोते समय एग्जैक्ट आपके हेड के ऊपर नहीं होनी चाहिए और दूसरा सीलिंग लाइट कभी भी दो फैन के बीच में नहीं आनी चाहिए, इससे आपकी लाइट कट हो सकती है। नंबर एट, जो आप false ceiling के लिए इलेक्ट्रिकल वायरिंग करवाओगे वो भी आपको प्रॉपर इलेक्ट्रिकल कंड्यूट पाइप के अंदर ही डलवानी है ताकि वायर की ड्यूरेबिलिटी बढ़ सके। तो मेनली ये कुछ बातें हैं जो आपको इलेक्ट्रिकल वर्क करवाते समय ध्यान देनी होती है। Tip number nine, thermal efficiency. अगर आप अपनी false ceiling में थर्मल इफिशियंसी चाहते हैं ताकि ऊपर की गर्मी आपके छत से घर के अंदर ना आ पाए, और खासकर वो लोग जिनका रूम टॉप फ्लोर पर है, तो आप अपनी false ceiling में थर्माकोल शीट जरूर डलवाएं ताकि बाहर की गर्मी घर के अंदर ना आ सके, और इसकी कॉस्ट भी अपने बजट में जरूर ऐड कर लें। Tip number ten, AC copper wiring. अगर आप एसी यूज करते हैं या इन फ्यूचर आपको एसी लगवाना है तो एसी की कॉपर वायरिंग पहले ही false ceiling के अंदर से करवा लें ताकि एसी की कॉपर वायरिंग false ceiling के पीछे छिप जाए, नहीं तो आपको बाद में एसी की वायरिंग बाहर से ही लेनी पड़ेगी जो हमेशा विजिबल रहेगी और आपके इंटीरियर लुक को खराब करेगी। इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप AC copper wiring false ceiling से पहले ही करवा लें। तो इस बात का भी आपको खास ध्यान रखना है। टिप नंबर इलेवन, पेंटिंग। एक आपका false ceiling में पेंटिंग का खर्चा रहता है जिसमें आपको दो कोट पुट्टी, एक कोट प्राइमर और दो कोट पेंट के करवाने रहते हैं। तो इस पेंटिंग का रेट भी आप कॉन्ट्रैक्टर से पहले ही तय कर लें और अपने बजट में ऐड कर लें। टिप नंबर ट्वेल्व, वार्डरोब। आप हमेशा ध्यान रखें कि अगर आपको रूम में वार्डरोब या अलमारी बनवानी है तो वो आपको false ceiling के बाद ही बनवानी है, पर उसकी प्लानिंग आपको false ceiling से पहले ही कर लेनी है और false ceiling का डिजाइन अपनी वार्डरोब के हिसाब से ही रखवाना है ताकि वो डिजाइन वार्डरोब बनने के बाद भी अच्छा दिखे। Tip number thirteen, avoid corner cracks. अब आप ये देखिए, ज्यादातर false ceiling के कॉर्नर पर इस टाइप के क्रैक्स एक से दो महीने में आ ही जाते हैं। ये क्यों आते हैं और इन्हें कैसे अवॉइड कर सकते हैं? देखिए, जब आपने दीवारों पर पहले ही पेंट का काम करवा लिया हो और आप बाद में false ceiling करवाते हैं तो प्लास्टिक पेंट का सरफेस एकदम स्मूथ होने के कारण false ceiling इन पर ज्यादा समय तक नहीं टिक पाती और वह धीरे धीरे दीवारों से हटने लगती है, जिससे इसी टाइप के क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं। तो इसे अवॉइड करने के लिए या तो आप पेंट का काम false ceiling के बाद करवाएं या फिर पेंट अगर ऑलरेडी आप करवा चुके हैं तो एमरी पेपर से जो सैंडिंग के काम आता है उससे कॉर्नर के पेंट सरफेस को थोड़ा रफ मीन्स खुरदरा करवा लें ताकि false ceiling इस पर मजबूती से पकड़ बना ले और ये क्रैक्स डेवलप ना हो। तो इस बात का भी आपको खास ध्यान रखना होता है false ceiling करवाते हुए।
टिप नंबर 14 है फायर स्प्रिंकलर की। अगर आपने अपने घर में फायर स्प्रिंकलर लगवाए हैं, जो मोस्टली ऑफिस या कमर्शियल प्लेसेस में जरूर लगवाए जाते हैं, तो फायर स्प्रिंकलर जनरली हॉरिजॉन्टल रखे जाते हैं, जिससे आग लगने या फायर टेस्टिंग के समय आपकी false ceiling खराब हो सकती है। तो false ceiling के केस में आप फायर स्प्रिंकलर को वर्टिकल रखवाएं नीचे की तरफ, ताकि फायर टेस्टिंग और आग लगने के समय सारा पानी डायरेक्ट नीचे ही आए, false ceiling पर ना पड़े। तो इस बात का भी आप खास ध्यान रखेंगे। नंबर 15, सीलिंग प्लास्टरिंग। बहुत से लोगों के मन में एक और कंफ्यूजन ज्यादातर रहती है कि अगर हमें false ceiling करवानी है तो क्या सीलिंग के नीचे प्लास्टर करवाने की जरूरत है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, छत के नीचे हम प्लास्टर करवाते हैं अपनी सीलिंग को स्मूथ और अट्रैक्टिव बनाने के लिए, ताकि इस पर पुट्टी और पेंट आसानी से किया जा सके। लेकिन जब आपका प्लान false ceiling करवाने का है तो आपको छत के नीचे प्लास्टर करवाने की कोई जरूरत नहीं होती, क्योंकि छत का निचला हिस्सा वैसे भी आपकी false ceiling के पीछे छिप जाता है। टिप नंबर 16, वुडन पैनलिंग और एमडीएफ। अगर आपका बजट अच्छा है तो आप वुडन पैनलिंग और एमडीएफ जाली भी यूज कर सकते हैं, जिस पर डुको पेंट यूज किया जाता है। यह देखने में काफी अट्रैक्टिव लगता है। तो अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप इस ऑप्शन के साथ भी जा सकते हैं। टिप नंबर 17, हैंगिंग बीम। देखिए, जब आपके सीलिंग के नीचे बीम लटके होते हैं जो बाहर की तरफ दिखते हैं, तो बहुत से लोग इन्हें हाइड करने के लिए सीलिंग को काफी नीचे तक करवाकर इन्हें कवर करने की कोशिश करते हैं, जिससे आपके बीम तो कवर हो जाते हैं पर आपकी सीलिंग हाइट काफी कम हो जाती है। इससे अच्छा यह है कि आप बीम को हाइड करके बीच से false ceiling थोड़ा अंदर की तरफ करवा दें, जिससे आपके बीम भी छिप जाएंगे और सीलिंग हाइट भी मेंटेन हो जाएगी। टिप नंबर 18, साउंड प्रूफिंग। अगर आप अपनी false ceiling को साउंड प्रूफ भी बनाना चाहते हैं तो आप अपनी false ceiling फ्रेम के नीचे 50 एम एम थिकनेस की ग्लास वूल डलवा सकते हैं। ये आपको एक अच्छी साउंड प्रूफिंग देगी, जो स्पेशली म्यूजिशियन रूम और स्टूडियो के लिए प्रेफर की जाती है। टिप नंबर 19, PVC ceiling. अब बहुत से लोगों की कंफ्यूजन है कि क्या PVC ceiling करवानी चाहिए या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, मॉइस्चर रेजिस्टेंट और कॉस्ट इफेक्टिव होने के अलावा PVC ceiling का दूसरा कोई फायदा नहीं है, बाकी नुकसान ही नुकसान है। जैसे ये फायर रेजिस्टेंट नहीं होती, आग जल्दी पकड़ती है, गर्मी में हीट होने पर रियर रूम में बहुत ही गंदी स्मेल देने लगती है, एक अनहेल्दी एनवायरनमेंट क्रिएट करती है, इसमें ज्वाइंट एकदम क्लियर दिखते हैं, इसका कलर चेंज नहीं कर सकते, इसमें डिजाइन बहुत कम है, यह देखने में बहुत ही चीप दिखती है और खासकर इसे आप टॉप फ्लोर के लिए तो यूज कर ही नहीं सकते। मुझे नहीं पता लोग क्या कहते हैं, पर मैं इसे कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि सेफ्टी पहले है, सेफ्टी कम फर्स्ट। पर हाँ, अगर आपको लगता है कि कहीं आपकी छत या किसी कोने में डैम्पनेस है तो आप PVC ceiling के साथ जा सकते हैं, नहीं तो आपको हमेशा पीओपी और जिप्सम false ceiling ही करवानी चाहिए। और लास्ट में बात आती है जिप्सम और पीओपी सीलिंग की, कि पीओपी सीलिंग करें या gypsum ceiling. तो फ्रेंड्स, वैसे तो दोनों ही सीलिंग के अपने अपने फायदे और नुकसान हैं। जैसे अगर सबसे पहले मैं gypsum ceiling की बात करूं तो अगर आपको एक प्लेन सीलिंग करवानी है या आपको स्क्वायर और रेक्टेंगुलर डिजाइन बनवाना है जो आपको बस 5 से 6 साल के लिए ही चाहिए और साथ ही साथ आप एक ड्राई सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप gypsum ceiling के साथ जा सकते हैं। पर अगर आप सीलिंग एक लंबे समय के लिए चाहते हैं जिसमें आपको बहुत सारी मोल्डिंग और कॉर्नाइसिस के साथ साथ एक रॉयल लुक भी मिले तो आप पीओपी सीलिंग के साथ जाएं, जिसकी इंस्टॉलेशन में थोड़ा टाइम तो लगता है पर इसकी लाइफ बहुत अच्छी होती है।
ओके फ्रेंड्स, तो इन 20 बातों का आपको false ceiling करवाते समय जरूर ध्यान रखना है। नेक्स्ट वीडियो में हम स्पेशली PVC false ceiling के बारे में डिटेल में बात करेंगे। और अगर आपको false ceiling के बारे में और ज्यादा जानकारी चाहिए तो ऊपर आई बटन में आपको false ceiling से रिलेटेड और भी वीडियोस मिल जाएगी, आप जाकर देख सकते हैं। और अगर false ceiling से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप डेफिनेटली हमें कमेंट कर सकते हैं या डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, जिसका लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने की कोशिश करूंगा। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करके जाएं। तो वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। See you in the next video lecture guys. Thanks for watching and have a nice day.